राम राम सभी को। कुछ बड़ी खबरें लॉरेंस बिश्नोई ग्रुप से जुड़ी हुई सामने आ रही है। ये खबरें क्या है वो मैं आपके साथ में शेयर कर देता हूँ। सभी भाई बहन इस वीडियो को पूरी अंत तक जरूर देखना। एक खबर काला जठेड़ी से जुड़ी हुई सामने आ रही है। पुलिस को काला जठेड़ी से पहले भी जख्म मिल चुके हैं और पुलिस की पकड़ से वो फरार हो चुका है। ऐसे में पुलिस को यह डर है कि कहीं शादी का यह ड्रामा उसकी साजिश का हिस्सा तो नहीं और वो शादी का बोलकर कहीं फरार तो नहीं होना चाहता। काला जठेड़ी की तैयारी में जुटी पुलिस को अचानक एक तारीख याद आ गई। वो तारीख है एक फरवरी 2020। उस दिन यानी एक फरवरी 2020 को कुछ बदमाशों ने गुड़गांव फरीदाबाद रोड पर पुलिस की वैन पर फायरिंग की थी। पुलिस वाले उस दिन पुलिस वैन में दो बदमाशों को पेशी से वापस लेकर जा रहे थे। ये दोनों काला जठेड़ी और नरेश सेठी थे। इन्हीं के लोगों ने पूरा प्लान बनाकर इन दोनों को पुलिस हिरासत से फरार करवा लिया था। जब पुलिस वैन के ऊपर अंधाधुंध गोलियां बरसने लगी तो पुलिस वाले अपनी जान बचाने में लग गए। बदमाशों की इसी फायरिंग से जब तक पुलिस वाले संभलकर उनसे निपट पाते, तब तक कुछ बदमाश काला जठेड़ी और नरेश सेठी को वहां से लेकर फरार हो गए। तो ऐसे में पुलिस को डर है कि कहीं फिर से काला जठेड़ी फरार ना हो जाए। इसके अलावा अभी कुछ समय पहले बाल सुधार गृह से लॉरेंस बिश्नोई गैंग के नाबालिग शूटर के साथ कुछ और बच्चे फरार हो गए थे। जब ये लोग फरार हो गए तो पुलिस इनको पकड़ने के लिए जुट गई। अभी इन्हीं में से पुलिस ने एक को पकड़ लिया। कमिश्नर ने बताया कि पकड़ा गया नाबालिग हरियाणा के रोहतक में कारोबारी की फायरिंग कर हत्या कर देने वाले दोनों साथियों के संपर्क में था। दुर्गापुरा स्थित जी क्लब पर फायरिंग करने वाले शूटर के साथ तीन अन्य नाबालिग बाल सुधार गृह से भागे थे। दो नाबालिग से रोहतक के अंदर वारदात करवा दी, जबकि पकड़ा गया नाबालिग शूटर के साथ था, लेकिन पकड़े जाने के डर से शूटर ने उसको छोड़ दिया। इसके बाद इस नाबालिग के जयपुर आने की सूचना मिली। पुलिस टीम ने इसको जयपुर आते ही पकड़ लिया। नाबालिग से पूछताछ की जा रही है कि 12 फरवरी को बाल सुधार गृह से भागने के बाद वो कहां कहां गए और उनकी मदद किसने की। बाल सुधार गृह से भागे शूटर की तलाश में भी पुलिस की टीम जुट गई है। आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। जय बजरंग बली, जय श्री राम, धन्यवाद।